लो फ्रेंड्स वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल वर्ड फैक्ट हिंदी में दोस्तों ये तो आप सभी को पता ही होगा कि पाकिस्तान 1947 से पहले भारत देश का ही हिस्सा हुआ करता था लेकिन 1947 से हुए बटवारे के बाद पाकिस्तान भारत एक दूसरे से अलग हो गए और इसके बाद दोनों ही एक दूसरे के जानी दुस्मन बन गए इतना समय गुजर जाने के बाद भी इनकी तल्खिया कम नहीं हुई दोनों ही देश एक दूसरे को नीचा दिखाने या कोई भी मौका हाथ से जाने नहीं देते इसका कारण है हमारा राजनेतिक माहौल जो चंद बोटों के कारण भारतिये जनता को पाकिस्तानी और पाकिस्तानी जनता को भारत के खिलाब करती है इससे वो लोग जीत तो जाते हैं लेकिन उनमें दूरियां भी और जादा बढ़ जाती है पाकिस्तान में बिस्ट की सबसे उंची अंतराश्टिय सड़क है कारकोरम राजमार पाकिस्तान का राश्टिय पे गन्ये का जूस है जिसे रोम की नाम से भी जाना जाता है पाकिस्तान की पुल जमीन इलाके में से 25% पर खेती होती है ऐसा माना जाता है कि बिस्त का सबसे बड़ा मानो निर्व जंगल चंगा मंगा फोरेश्ट पाकिस्तान में है पाकिस्तान का राष्टिय फल आम और राष्टिय फूल चमीली का है पाकिस्तान का राष्टिय पसू मार्खोर बकरी की एक परजाती होती है जिसे मार्कोर कहते हैं एवं राष्टी पक्षी चकोर है पाकिस्तान में गड़तन्स दिवस तेश मार्च को मनाया जाता है जिसे पाकिस्तान दिवस भी कहते हैं पाकिस्तान की 48 परतीसद जनसंग्या पंजाबी बोलती है पाकिस्तान की लगबग 97 परतीसद जनसंग्या मुसल्मान और केबल एक परतीसद हिंदू है पाकिस्तान में 159 एयरफोर्ट है पाकिस्तान की राश्टियगान की अबधी 80 सेकेंड है पाकिस्तान में 59 बिस्त बिद् से पाकिस्तान की सीमध भारत, तीन, इरान और अफगानिस्तान से लगती है पाकिस्तान का सफ़ी बड़ा सहर करांजी है इसकी राजधानी बित्ती है जहां 13 कडोर लोग रहते हैं पाकिस्तान विस्त का पहला मुस्लिम देशे जिसमें परमानु उर्जा की सक्ती प्रापती थी